Hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi food court. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बनाने वाली हूँ मैं मूंग दाल की कचौड़ी। तो ये मैंने मूंग दाल को लिया था, एक कटोरी मूंग दाल थी, उसको मैंने तीन चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया। उसके बाद मैंने छलनी में छान के रख दिया है, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। पैन रख दिया था मैंने गैस पर और उसमें डाल दिया सरसों का तेल, एक चम्मच डाल दिया मैंने जीरा और डाल दी मैंने इसमें हींग। हींग डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि कचौड़ियों में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। उसके बाद मैंने दाल को डाल दिया था पैन में और मैंने अच्छे से इसको कर लिया था सौटे। हमें इसको भूनना होगा, एकदम अच्छा भूनना होगा क्रिस्पी होने तक, क्योंकि हम इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें मसाले डाले, मसालों में थोड़ी सी हल्दी डाली थी, थोड़ा सा धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया। उसके बाद में मैंने इसको कर लिया था अच्छे से मिक्स। तो फ्रेंड्स, आप इसको एकदम क्रिस्पी भून के इसको कई महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो। आपका जब भी मन करे कचौड़ियाँ बनाने का, पराठा बनाने का, तो आप निकाल के इसको तुरंत बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, उसके बाद मैंने नमक डाल दिया और अच्छे से इसको मैंने मिक्स कर लिया और इसको भून लिया था। तो अगर आप तुरंत की तुरंत बना रहे हो तो आप जैसे चाहे इसको भून सकते हो, लेकिन अगर आप स्टोर करना चाह रहे हो तो एकदम रेड पड़ जानी चाहिए, एकदम क्रिस्पी हो जानी चाहिए ये। तो देखिए मेरी दाल अच्छे से भुन के रेडी हो गई है। तो मैंने गैस को कर दिया था बंद। उसके बाद मैंने लिया था आटा। आटा मैंने गेहूं का लिया था, आप चाहो तो मैदा यूज़ कर सकते हो। उसके बाद नमक डाला, ऑयल डाला और अच्छे से आटे को मिला लिया था। इसके अंदर अच्छे से ऑयल और नमक मिला के मैंने इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको गूंद लिया था। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखना है कि हमें इसमें ऑयल की मात्रा अच्छे से रखनी है। ऑयल जो डालना है इसको मोवन भी बोलते हैं, मोइन बोलते हैं, तो आप इसमें चाहो रिफाइंड घी कुछ भी यूज़ कर सकते हो। उसकी मात्रा है ना वो अच्छे से रखनी है, तभी कचौड़ियाँ क्रिस्पी बनेंगी। तो उसके बाद मैंने अच्छे से आटा गूंद लिया था। आटा हमें एकदम सॉफ्ट रखना है, कचौड़ियाँ बनानी है, अगर टाइट रह जाएगा तो ये फटने लग जाएंगी कचौड़ियाँ। तो आटा गूंद लिया था मैंने, रख दिया था उसको 10-5 मिनट के रेस्ट पर। तब तक मैंने कढ़ाई चढ़ा दी थी, उसमें डाल दिया था ऑयल, वो गर्म हो जाए उस तब तक मैंने आटा लिया, उसको एकदम स्मूथ हाथों से बना लिया था। और उसके बाद मैंने चार कचौड़ियों का पेड़े तोड़ लिए थे और उनको मैंने लोइयां बना ली। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा इनको बेल लिया था और उसके बाद हमें इसमें फिलिंग भरनी होगी। तो दाल हमारी एकदम ठंडी हो गई है। दाल को ठंडी करके ही भरना, अगर दाल गर्म होगी तो ऑयल के अंदर जाके कचौड़ियाँ फट सकती हैं। तो देखिए चारों पूड़ियों को मैंने छोटा-छोटा बेल लिया था और उसके बाद में मैंने लिया एक हाथ पे पूड़ी को रखा और उसके ऊपर एक चम्मच मैंने बैटर रख दिया था मूंग दाल का और उसको चारों तरफ़ से कवर करते हुए मैंने कचौड़ी को बना लिया। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी कचौड़ियाँ बना रहे हो तो आपको भी इसी तरीके से सारी कचौड़ियों को बना लेना है और इनको ना इसके मुँह को अच्छे से टाइट करके बंद करना है, ये फटे ना। तो फ्रेंड्स, मैंने दूसरी कचौड़ी भी इसी तरीके से बना ली थी और मैंने अगली कचौड़ी भी इसी तरीके से बनाई थी। इसके लिए भी मैंने एक पूड़ी को हाथ पर उठाया, उस पर रखा मैंने बैटर और इसको चारों तरफ़ से कवर करते हुए मैंने इसका मुँह बंद कर दिया और उसके बाद अच्छे से उंगलियों से दबाकर हमें इसको प्रेस कर देना है। तो फ्रेंड्स, सारी कचौड़ियों को मैंने इसी तरीके से बना लिया। उसके बाद में हल्के हल्के हाथों से मैंने इसको बेल लिया था। इसमें ज़्यादा हमें ज़ोर नहीं लगाना, नहीं तो कचौड़ी फट सकती है क्योंकि इसके अंदर दाल की फिलिंग है। तो बहुत हल्के हल्के हाथों से मैंने कचौड़ियों को बेल लिया और डाल लिया था मैंने ऑयल के अंदर। तो इनको हमें एकदम क्रिस्पी बनाना होगा। तो देखो मैंने चार कचौड़ियाँ बना ली थी और इनको डाल दिया था ऑयल के अंदर। जब तक ये कचौड़ियाँ सिक रही थी तब तक मैंने अगली बैच के लिए भी कचौड़ियाँ तैयार कर ली। तो एक तरफ़ से मेरी कचौड़ियाँ हल्की सी सिक गई थी तो मैंने उनको पलट दिया और इसी तरीके से फिर दोबारा से मैंने इनको उलट पुलट दिया। तो इनको हमें एकदम रेड होने तक पकाना होगा, तभी एकदम ये खस्ता बनेंगी। अगर आप लाइट ब्राउन होने तक ही इनको निकाल लोगे तो ये खस्ता नहीं बनेंगी। तो देखिए एकदम लाल हो गई हैं मेरी कचौड़ियाँ, तो मैंने उनको निकाल लिया था। उसके बाद में देखो मेरे फ्रेंड्स सारी कचौड़ियों को तल के तैयार कर लिया है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।